आप लोगों के लिए ऐसी नई रेश्पी लेके आई हो जो आप लोगों के आप लोगों का नाम लेते ही मुह में पानी आएगा तो आप लोगों एक भी पार्ट मीडियो को मिस मत किजिएगा तो देखिए ध्यान से ये मेरी क्या है प्याज लिया है और खटाई लिया है कैरी कच्छी कैरी है पकी हुई नहीं है और इसमें लाल मिल्च फरी मिल्च एड़ किया है और जीरा और सारी चीजे एड़ किया है जीरा है काली मिल्च है हर चीज मैंने एड़ कर लिया है अपने मन मुताबिक एड़ कर लिए जीगा और थोड़ी सी काली मिल्च भी एड़ कर लेंगे और थोड़ा सा खड़ा जीरा थोड़ा सा खड़ा जीरा एड़ करेंगे जिससे अच्छी से मेरी रेश्पी बने भाई खटाई का नाम सुनते ही आप लोगों के भी मुह में पानी आजाता होगा ना तो पहले हम लोग छोटे थे तो बहुत खाते थे आप लोग भी खाते होंगे है ना फ्रेंस तो हम क्या लेक करेंगे अब एक मिक्सी का जार लेंगे और मिक्सी के जार में बड़ी हम सारी चीज़े आड़ कर देंगे एक एक करके इसे कच्छी करी आड़ करेंगे प्याज आड़ करेंगे और क्या आड़ करेंगे friends अभी आप लोगों को दिखाए थे तो वही सारी चीजे हम इसमें बहुत अच्छे से आड़ कर लेंगे आड़ करने से पहले आप लोगों को क्या मेरी recipe पसंद आ रही है अगर आ रही है तो मेरे वीडियो को share कर दीजिए, like कर दीजिए और चैनल को भी सस्क्राइब कर लीजिए जो लोग मेरे चैनल पे पहली बारा हैं उनसे भी रिकोष्ट हैं मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए अब हम सारी चीजे बढ़िया बहुत अच्छे से आइड कर लेंगे एक एक करके आप लोगों को अगर और भी रेस्पी चाहिए तो मेरे चैनल पे जाके देख लेना जैसे की नारियल की रेस्पी है अरे क्या क्या बताएं बहुत सारी है तो हम बहुत अच्छे से एक एक करके आइड कर लेंगे शारी चीजे आप लोगों आप लोग तीखी अगर कम खाना चाहते हैं तो हरी मिर्च है लाल मिर्च कम कर दीजिएगा मुझे भाई तीखी थोड़ा पसंद है तो अपने लिए बना रही हो अपनी फैमली के लिए प्यारी सी फैमली के लिए तो मेरे घर पे सभी लोग तीखी पसंद करते हैं तो हम इतनी ही आइट कर लेंगे सारी अगर आप लोग बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ी सी मिर्च कम कर लिजिएगा और सारी चीजे आइट कर लिजिएगा जिससे बहुत प्यारा सा एक तेस्ट आएगा काली मिल्च भी आइट करियेगा जरूर परसनेली मैं बोल रही है इससे बहुत प्यारा सा टेस्ट आता है और बहुत अच्छा खड़ा जीरा भी जरूर आइट करियेगा अब सारी चीजे अगर आप लोगों को हाथ की रेश्पी चाहिए यही जो मैं बना रही हो ना तो मेरे चैनल पर पड़ी भी है मैं मिक्सी में इसे पीस लूँगी बहुत अच्छे से अगर आप लोगों को और भी एड़ करना है तो एड़ कर लीजिएगा थोड़ा सा क्या आड़ करेंगे नमक भाई नमक के बिना तो यह रेश्पी अधूरी है ना तो नमक चुरूर एड़ करिएगा वो भी स्वात के अंसार टेस्ट के अंसार भाई किसी को कम पसंदे किसी को ज्यादा तो आप लोग अपने टेस्ट के अंसार आड़ कर लीजिएगा थोड़ी हम और आड़ करेंगे क्या फ्रेंस थोड़ा मुझे ओनियन कम लग रहा है प्यास तो और भी आड़ कर लेंगे अब चलते हैं मिक्सी के पास भाई पीसना ह ना कि देखिए अभी हम नहीं पीसे हैं आप लोगों को दिखा रहे हैं फ्रेंस देखिए आप जा रहे हैं अगली प्रोसेस पीसने भाई आप लोग शिल भी पीस सकते हैं थोड़ा सील पे जो है चीज अच्छी मुझे तो भाई बहुत अच्छी लगती सिर्की पीसी लिय ये थोड़ा ये है कि जल्दवाजी का काम हो जाता है अगर आपको 10 मिनट लगेंगे तो इसमें सिर्फ 2 मिनट लगेंगे बस स्विच आन करिए पेस जाती है ना मुझे तो भाई सिल्की पसंद है अब इसी में क्या आड़ करेंगे थोड़ा सा पानी अगर आप लोगों को ग गिली चाल थोड़ा सा आड़ कर देंगे देखें फ्रेंड्स पीस के रेडी है कि देखिए आप लोग कैसे पीस्ते हैं मुझे कॉमेंट करके जरूर बताईएगा सिल्क या फिर मिक्सी के जार में देखें फ्रेंड्स वाव नाइस बहुत जल्दी से पीस के रेडी हो गई पहले के लोग थे ना सिल्क पीस्ते थे आज भी सिल्की मुझे भाई बहुत पसंद है दादी और नानी के हाथों का स्वाथ तो भूल नहीं पाता कोई भी आपके घर पे दादी और नानी भूंगी ना तो उनसे पिस्वाईएगा बहुत मस्त बड़िया प्यारी सी चक्नी बन के रेडी है ना फ्रेंड्स देखिए भाई मैं क्या कोई हवा में बात नहीं कर रही हूं अगर आम का नाम सुनते हों कच्ची करी बहुत पकी नहीं कच्ची करी अगर सामने है तो मुह में पानी आ जाता है मेरे तो आ जाता है मैं आपकी नहीं बोलती हूं आप लोगों पीस के रेडी है ना अब आप लोग इसे बहुत अच्छे से खा सकते हैं अगर आप लोगों को मेरी रेस्टी पसंद आ रहे हैं मेरी चटनी तो आप लोग वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक और सेर कर दीजे हमेशा की तरह सिप तीन जीज लाइक सेर और सस्क्राइब थ झाल